गाइस अब हम एक ऐसी कैटेगरी के सम्स के ऊपर आ गए हैं जो बहुत ही मजेदार है। This is called as the topic of dividend equalisation. और ये Dividend Equalisation है ना, एक बहुत ही गजब का टॉपिक है mutual fund के रिलेशन में, बहुत ही प्रैक्टिकल टॉपिक है, बहुत ही गजब का टॉपिक है। मैं क्या चाहता हूं, मैं ये चाहता हूं कि जब भी आप कोई क्वेश्चन पढ़े ना जो Dividend Equalisation का हो, आपके दिमाग में पता है क्या बैक स्टोरी चलनी चाहिए। आपके दिमाग में बैक स्टोरी चलनी चाहिए अकाउंट्स, चैप्टर पार्टनरशिप, और उसके अंदर खास करके अगर मैं बताऊं तो admission and retirement of a partner के टाइम पर गुडविल वाला पॉइंट। थोड़ा सा अकाउंट्स में आपको रिवाइज कराना चाहता हूं, थोड़ा सा मैं अकाउंट्स आपको रिवाइज कराना चाहता हूं before we start this topic. देखो क्या होता था, आपको याद है अकाउंट्स में पार्टनरशिप करके एक चैप्टर था। मान लेते हैं ये तीन पार्टनर है, ये काफी टाइम से बिजनेस कर रहे हैं। इसके बाद किसी पार्टनर का एडमिशन होता है, तो ये जो पार्टनर का एडमिशन होता था तो हमने नोटिस करा था ये पर्सन कैपिटल तो कंट्रीब्यूट करता ही है, ये पर्सन अपना कैपिटल तो लेकर आता ही है, तभी तो इसको पार्टनरशिप में हिस्सा मिलता है, प्लस ये अपने हिस्से की गुडविल भी देता है। किसको? एग्जिस्टिंग पार्टनर्स को। ये गुडविल क्यों दे रहा है वो? क्योंकि ये रिकॉग्नाइज करता है कि भाई जो पिछले पार्टनर्स है उसने बहुत मेहनत करके काम धंधा बढ़ाया है और आज मैं आ रहा हूं तो मुझे वो चीज का फायदा होने वाला है। तो पास्ट के जो एफर्ट्स हैं, पास्ट के जो एफर्ट्स हैं इन लोगों के, उसके लिए मुझे इनको एक डायरेक्ट पेमेंट कर देना चाहिए। कैपिटल तो मैं किस लिए कंट्रीब्यूट कर रहा हूं? फर्म में हिस्से के लिए, फर्म के अंदर बेनिफिट के लिए, फर्म के अंदर ओनरशिप के लिए। गुडविल में किसको दे रहा होता हूं? गुडविल में दे रहा होता हूं प्रीवियस पार्टनर्स को, एज I recognise कि इन्होंने प्रीवियस में अच्छा काम करा है जिसका डायरेक्ट फायदा मुझे भी मिलने वाला है, क्योंकि एज सून एज मैं कैपिटल कंट्रीब्यूट कर देता हूं मैं भी ओनर हो जाता हूं और एसेट्स के ऊपर मेरा भी हक बन जाता है, पास्ट मेहनत के ऊपर मेरा भी हक बन जाता है। इसीलिए एडमिशन के टाइम पर हम उससे कैपिटल कंट्रीब्यूशन तो लेते ही थे, साथ में ही हम उससे कंट्रीब्यूशन गुडविल का भी लेते थे जो एग्जिस्टिंग पार्टनर्स को जाता था। एंड सेम कंसेप्ट होता था गाइज रिटायरमेंट के टाइम पर। अगर कोई पार्टनर छोड़ के जा रहा है तो उसे हमें उसका कैपिटल तो देना ही है, जितना उसका कैपिटल था, जितना पैसा उसका बनता है हमारी फर्म के अंदर, वो तो देना ही देना है। प्लस जो एग्जिस्टिंग पार्टनर्स थे वो उसको गुडविल का भी पेमेंट करते थे, बराबर, वो अपना शेयर ऑफ गुडविल भी लेके जाता था बिजनेस के अंदर से। यही चीज आपके दिमाग में प्ले होनी चाहिए बैकग्राउंड में, यही गुडविल वाली बातें आपके दिमाग में प्ले होते रहनी चाहिए बैकग्राउंड में जब हम Dividend Equalisation का सम करें। अच्छा, कोई भी Dividend Equalisation का सम होगा ना, वो कुछ इसी तरीके का दिखता होगा।
और इसी तरीके की कुछ डिटेल्स होएगी। एंड में हमसे क्या मांगा गया होगा, ये चार चीज ही यूजुअली मांगी जाती है हमारे से कि इनकम अवेलेबल फॉर डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, इशू प्राइस क्या है, यानी कि एडमिशन के टाइम पर नए पार्टनर से कितना रुपए मांगना है, रिडेम्पशन प्राइस क्या है, यानी रिटायरमेंट के टाइम पर एग्जिस्टिंग पार्टनर को कितना पैसा देकर उसका हिसाब क्लियर करना है, एंड नेट एसेट वैल्यू क्या है आफ्टर ये सब हो जाने के बाद, ये सारी चीजें हो जाने के बाद नेट एसेट वैल्यू क्या है। इसी तरीके का Dividend Equalisation का जो सम है ना वो दिखता है। यही चार पॉइंट हमारे को निकालने पड़ रहे होते हैं कोई भी Dividend Equalisation के सम के अंदर। अब ये सम को पढ़ते हैं और थोड़ा सा दिमाग लगाना चालू करते हैं। देखो एक बहुत ऑब्वियस सी बात है कि Dividend Equalisation कहाँ होगा, ओपन एंडेड स्कीम्स के अंदर ही होगा। क्यों? क्योंकि क्लोज एंडेड स्कीम्स में या तो बस में आप चढ़ गए हो या तो बस मिस हो गई है, या फिर वो लिस्टेड है और अब आप स्टॉक मार्केट के ऊपर काम कर रहे हो, स्टॉक एक्सचेंजेस के साथ आप डील कर रहे हो, आप परचेज कर रहे हो it from an exchange, exchange का प्राइस अलग होगा, एनएवी का प्राइस अलग होगा, तो not at all a matter. Dividend equalisation का जो कंसेप्ट निकल कर आएगा ना, ये ओपन एंडेड स्कीम्स के लिए ही निकल कर आता है, जहां पर एंट्री एंड एग्जिट फ्री है, कभी भी कोई भी इन्वेस्टर एंट्री एंड एग्जिट कर सकता है, तभी निकल कर आता है। उसी हिसाब से देखो यहां पर लिखा है on first April an open ended scheme चल रहा था जिसमें 300 लाख यूनिट आउटस्टैंडिंग थे। यूनिट्स कितनी है टोटल स्कीम में 300 लाख यूनिट्स हैं, ठीक है। और इनका नेट एसेट वैल्यू फर्स्ट अप्रैल को, फर्स्ट अप्रैल को इनका जो नेट एसेट वैल्यू था ये कितना था, 18.75 रुपीस था, बराबर। फर्स्ट अप्रैल को जो इनका नेट एसेट वैल्यू चल रहा था ये कितना चल रहा था, 18.75 रुपीस का इनका नेट एसेट वैल्यू चल रहा था। At the end of April it issued 6 lakhs units at opening NAV plus 2% load adjusted for dividend equalization. ये बहुत मस्त लाइन है, क्या लिखा है, अप्रैल के एंड पर यानी थर्टीएथ अप्रैल को क्या हुआ कि हमारे पास जो तीन लाख थ्री हंड्रेड लाख यूनिट्स थे उसमें क्या हुआ और छह लाख यूनिट इंक्रीज हो गए। ऑन थर्टीएथ अप्रैल और छह लाख यूनिट इंक्रीज हो गए। एक तरीके से क्या हो रहा है, एडमिशन ऑफ पार्टनर हो रहा है। अच्छा, और इनको क्या भाव से लेकर आना है, इनको क्या भाव से लेकर आना है, तो क्या बोला है पता है अपने को, ओपनिंग एनएवी जो था उसमें 2% लोड का प्लस कर दो और Dividend Equalisation के लिए भी एडजस्ट करो। यानी कि एक तरीके से बोलूं तो opening NAV plus load plus goodwill, dividend equalisation मतलब गुडविल का पार्ट एडमिशन के टाइम पर वो देगा, ठीक है, ये याद रखना है यहां पर। आगे पढ़ते हैं, at the end of May, यानी कि अब मई का एंड हो गया, थर्टीएथ या थर्टी फर्स्ट होता है अपना एंड ऑफ मे, बराबर। तो यहाँ हम करेंगे 31/5, यहां पर क्या हो रहा है ये देखते हैं। 3 lakh units were repurchased, 3 lakh units were repurchased. Repurchased का मतलब mutual fund की लैंग्वेज में इशूड का मतलब होता है admission of a partner, repurchased का मतलब होता है रिटायरमेंट। तो अब क्या हो गया, 3 लाख यूनिट्स हमारे यहां से रिटायर करके चलेगा।
जब ये रिटायर करके जाएंगे तब क्या होगा, इनको पैसा देना होगा। जैसे एडमिशन के टाइम पर हमने निकाला कि इनसे पैसा लेना है, कितना पैसा लेना है, ये पैसा लेना है, उसी तरीके से रिटायरमेंट के टाइम पर भी निकालना पड़ेगा ना कि इनको पैसा देना है, कितना पैसा देने की बात है। तो यहां पर लिखा है इनको रीपर्चेज करा गया है ओपनिंग एनएवी पे लेस टू परसेंट एग्जिट लोड, बराबर। तो हम करेंगे opening NAV less load, purchase के टाइम पर ब्रोकरेज प्लस होती है, सेल के टाइम पर ब्रोकरेज माइनस होती है। तो हमारे क्या हो रहा है, opening NAV minus load adjusted for dividend equalisation, इसमें गुडविल का एडजस्टमेंट करने के बाद ये जो प्राइस निकलेगा ना, ये प्राइस हम इन छह लाख लोगों से लेंगे। ये जो प्राइस निकलेगा ना, ये प्राइस हम इन तीन लाख लोगों को देंगे। समझ में आ रहा है ना, एडमिशन के टाइम पर कितना रुपए आएगा और रिटायरमेंट के टाइम पर कितने रुपए जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्या लिखा है, at the end of June, क्या बोला है, at the end of June, मतलब अब इसके बाद हमारे पास आ गया जून। जून के ऊपर हमारे को क्या बोला है, seventy percent of its available income was distributed. तो पहले तो ये अवेलेबल इनकम निकालना पड़ेगा अपने को। कोई एक कॉन्सेप्ट होगा अवेलेबल इनकम का, और इस अवेलेबल इनकम का सेवेंटी परसेंट हमने क्या कर दिया, डिस्ट्रीब्यूशन कर दिया। तो सबसे पहले हमारे को क्या निकालना सीखना है, ये अवेलेबल इनकम निकालना अपने को सीखना है। सेवेंटी परसेंट इसका डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। In respect of April to June quarter the following additional information is also available. क्या इंफॉर्मेशन दे रखी है, अप्रैल टू जून में पोर्टफोलियो का एप्रिसिएशन इतना हो गया, इनकम फ्रॉम अप्रैल दिए, इनकम फ्रॉम मई दिए, इनकम फ्रॉम जून दिए, सारे महीनों की इनकम दे रखी है। अब you are required to calculate income available for distribution. सबसे पहले एक एक करके पॉइंट आगे जाते रहते हैं। इनकम अवेलेबल फॉर डिस्ट्रीब्यूशन निकालना है। इनकम अवेलेबल फॉर डिस्ट्रीब्यूशन किसके लिए काम आने वाला है, ये जो सेवेंटी परसेंट हम डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे ना, इस वाले पार्ट के लिए हमें इनकम अवेलेबल फॉर डिस्ट्रीब्यूशन निकालना है। और ये बहुत क्लास पॉइंट है, देखते जाना कैसे होता है गाइस, बराबर, देखते जाना कैसे होता है, ये बहुत ही क्लास पॉइंट है। यहां से हम ये पर्टिकुलर जो सम है हमारा, इस पर्टिकुलर पार्ट से अब हम ये सम स्टार्ट कर रहे हैं। पहला पॉइंट निकाल रहे हैं, इनकम अवेलेबल फॉर डिस्ट्रीब्यूशन कितना है। सबसे पहले ले लीजिए इनकम फॉर अप्रैल है कितनी, बराबर। अप्रैल में हमारी इनकम कितनी है, यानी कि फर्स्ट अप्रैल से हमारी जो mutual fund है उसने मेहनत करके थर्टीएथ अप्रैल तक पैसे कमाए। कितने पैसे कमाए हैं, तो इन लोगों ने कमाए हैं twenty two point nine five zero lakh rupees, twenty two point nine five zero lakh rupees. अच्छा, फर्स्ट अप्रैल से लेकर थर्टीएथ अप्रैल तक मेरे फर्म में यूनिट्स कितने थे, तो भाई हमारे पास यूनिट्स थे थ्री हंड्रेड लाख।
बराबर समझ में आया? हमारी इनकम कितनी है? 22.950। हमारे यहाँ के यूनिट्स कितने हैं? हमारे यहाँ के यूनिट्स 300 हैं, 300 लैक्स। तो मैं ऐसा बोलूं कि इनकम पर यूनिट कितनी है ये निकाल सकते हैं हम, हम इनकम पर यूनिट निकाल सकते हैं ना, 22.950 डिवाइडेड बाय 300, तो इनकम पर यूनिट हमारे पास निकल कर आ गई, that income per unit is 0.0765, बराबर। 300 के 300 यूनिट में हर यूनिट की अप्रैल की कमाई कितनी है? 0.0765, बराबर 0.0765 रुपीस पर यूनिट 300 के 300 यूनिट ने कमाए हैं। तब जाकर टोटल हमने अप्रैल में कितना कमाया है? 22.950 लाख कमाया है। अच्छा, अब थर्टीएथ अप्रैल को क्या होता है? थर्टीएथ अप्रैल को हम क्या करते हैं? थर्टीएथ अप्रैल को हम पार्टनर्स लेकर आते हैं। कितने पार्टनर लेकर आते हैं? If you remember thirtieth April को हम 6 लाख यूनिट्स जो है ना वो इशू करते हैं। थर्टीएथ अप्रैल को अपन क्या कर रहे हैं? 6 लाख यूनिट जो है ना वो इशू कर रहे हैं। तो थर्टीएथ अप्रैल को अपन क्या कर रहे हैं? पार्टनर लेकर आ रहे हैं। कितने पार्टनर लेकर आ रहे हैं हम? 6 लाख पार्टनर्स लेकर आ रहे हैं। इन 6 लाख पार्टनर को क्या होगा? इनकम में पहले दिन ही हिस्सा मिल जाएगा कि नहीं मिल जाएगा? इनको इनकम में पहले दिन ही हिस्सा मिल जाएगा। क्यों? क्योंकि आज के मेरे पार्टनर्स कितने हो गए? मेरे पार्टनर्स हो गए 306। अब अगर मैं बोलूं कि मेरी अप्रैल की इनकम कितनी है, 22.950, अब मैं वापस निकालूं कि इनकम पर यूनिट कितनी हो गई, तो क्या हो जाएगा? 22.950 डिवाइडेड बाय 306, तो ये क्या हो गया? इनकम पर यूनिट 0.075 हो गई। देखा आपने, इनकम पर यूनिट क्या हो गई? रिड्यूस हो गई। ये बात 300 लोगों को अच्छी नहीं लगेगी। ये जो मेरे ओरिजिनल पार्टनर्स थे ना, ये बात इनको अच्छी नहीं लगेगी। ये क्या बोलेंगे, यार हम अप्रैल फर्स्ट से लेकर अप्रैल थर्टीएथ तक थे, हमने अपना पैसा तुमको अप्रैल फर्स्ट से लेकर अप्रैल थर्टीएथ तक दिया, जिसपे तुमने 22 लाख रुपए कमाए। थर्टीएथ अप्रैल को, सिर्फ थर्टीएथ अप्रैल को ये 6 लाख लोगों ने तुमको रुपए दे दिए, तो तुमने क्या बोला, अप्रैल की कमाई में सबका हिस्सा। ये तो गलत बात हो गई, क्योंकि इसके वजह से जो हमारे को इनकम होनी चाहिए थी 0.0765 की, वो रिड्यूस होके कितनी हो गई, 0.07 हो गई, 75 हो गई। तो ये बोलेंगे, ये 300 लोग नाराज हो जाएंगे, बोलेंगे ये नहीं चलेगा, हमको अपनी इनकम 0.0765 ही चाहिए। और यही वो कंसेप्ट है गाइस कि जो कमिंग पार्टनर है ना, यही वो कंसेप्ट है गाइस कि जो कमिंग पार्टनर है, ये 6 लाख लोग जो कमिंग पार्टनर है, इनसे हमें क्या लेना पड़ेगा, इनसे हमें प्रीमियम लेना पड़ेगा, इनसे हमें गुडविल लेना पड़ेगा, तब जाकर ये 300 लोग भी खुश होंगे। 300 लोगों का ऑब्जेक्टिव क्या है पता है? 300 लोगों का ऑब्जेक्टिव यही है कि देखो हमारी पर पर्सन अर्निंग कितनी है? 0.0765। ये पर यूनिट कमाई इनके एडिशन के बाद भी यही रहनी चाहिए, ये पर यूनिट कमाई इनके एडिशन के बाद भी यही रहनी चाहिए। 300 लोग हैं या 306 लोग हैं, हमारी तो कमाई 0.0765 ही रहनी चाहिए। इस चीज को बोला जाता है Dividend Equalisation. इस चीज को कंपनी कैसे अचीव करती है या mutual fund कैसे अचीव करती है पता है? Mutual fund बोलती है कि यार देखो, इन 6 लाख लोगों को जिनको हमने ऐड करा, इन 6 लाख यूनिट्स को जिनको हमने ऐड करा, इनको बोलती है देखो every one of you, every unit of you has to contribute 0.065 rupees per unit. तो क्या हो जाएगा, आप कैलकुलेशन करिए, 0.0765 मल्टीप्लाइड बाई 6 लैक्स, तो हमारे पास निकल कर आ जाएगा कि टोटल हमारे पास 0.459 लाख और आया। ये किसके नाम पर आया? गुडविल के नाम पर आया, समझना। या एक तरीके से हमने क्या बोला कि देखो तुमको अगर हमारे बिजनेस के अंदर आना है, तुमको अगर हमारे बिजनेस में आना है तो every one of you has to pay this amount as goodwill. तो टोटल गुडविल मेरे को कितना मिल जाएगा? 6 lakhs multiplied by zero seven, zero point zero seven six five which is equals to point four five nine lakh rupees मुझे और मिल जाएगा। अब हम करते हैं एक फिक्टिशियस कैलकुलेशन कि भाई अप्रैल के एंड पर अब फाइनल कैलकुलेशन करा जाए। अप्रैल के एंड पर फाइनल कैलकुलेशन करा जाए, टोटल इनकम निकालते हैं। टोटल इनकम अपनी कितनी हो गई? 22.950 प्लस 0.459, ये हो गई अपनी टोटल इनकम। तो टोटल इनकम अपनी कितनी निकल कर आई अप्रैल के एंड पर? टोटल इनकम हमारी निकल कर आई twenty three lakhs four zero nine, twenty three point four zero nine lakhs. Total units आज की तारीख में कितने निकल कर आए? 306। और पर यूनिट कितना निकल कर आया? डिवाइड करते हैं, डिवाइडेड बाय 306। एनी गेसेस पर यूनिट कितना निकल कर आना चाहिए? एग्जैक्टली राइट, 0.0765। और देखो यहां पर जैसे ये पहले 300 लोग दुखी हो रहे थे ना, क्यों दुखी हो रहे थे? क्योंकि इन 6 लोगों को ऐड करने के बाद इनकी पर यूनिट अर्निंग कम हो रही थी, 0.0765 की जगह 0.7075 हो रही थी। वो अब भी कितनी है? अभी भी स्टिल मेंटेन्ड है एट 0.0765। तो एक तरीके से हमने क्या करा, एक तरीके से हमने क्या करा भाई, अप्रैल के महीने में अपन लोगों ने कितना कमाया वो निकाल लो, पर यूनिट कितना बैठ रहा है अपना।
यही अमाउंट इन लोगों को बोलो कि जब तुम लोग आओगे ना तो इतना अमाउंट ऑफ गुडविल तुम लोगों को देना पड़ेगा फर्म के अंदर। और क्योंकि ये लोग इतना अमाउंट ऑफ गुडविल कंट्रीब्यूट कर रहे हैं फर्म के अंदर, फर्म का टोटल प्रॉफिट क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। और अब जब फर्म का टोटल प्रॉफिट इंक्रीज हो रहा है, क्योंकि ये लोग भी वही प्रपोर्शन में दे रहे हैं पैसे, इसलिए अब सारे के सारे 306 यूनिट एक बराबर हो गए। पहले 300 यूनिट बोल रहे थे हमने कमाया, 6 यूनिट बोल रहे थे हम मुफ्त में खाने आ रहे हैं, तो 300 वालों को बुरा लगा। 300 ने बोला ऐसा नहीं कर सकते, हमारा पैसा हम ही खाएंगे, तुम पहले तुम अपना पैसा लाओ। अब ये जब अपना पैसा लेकर आ गए तो अब ये लोग बोल सकते हैं कि ठीक है, नाउ ये 300 में हम ये 6 को अब्जॉर्ब करने को रेडी हैं, क्योंकि हम 300 ने भी 0.0765 कमाया, तुम 6 ने भी 0.0765 कमाया। वो बात और है कि ये 6 ने खुद ही पैसे देकर कमाए हैं अपनी फर्म को, correct. So now all the 307 6 units are equal, all the 306 units are equal and this is called as dividend equalization. अच्छा, अब क्या हो रहा है, अब वापिस से अपन करते हैं, अपना नया महीना चालू हो गया। अब आया अपना फर्स्ट मई से लेकर थर्टी फर्स्ट मई तक, फर्स्ट मई से लेकर थर्टी फर्स्ट मई तक income for the month of May. Month of May में हमारी इनकम कितनी हो रही है पहले तो वो देखो, 34.425 लैक्स। अच्छा, हमारी अप्रैल तक की इनकम कितनी है, 23 लैक्स पॉइंट फोर जीरो नाइन। और हमने कितना कमा लिया, तो हमने 34.425 और कमा लिया। तो एक बार एक काम करते हैं, अप्रैल के एंड पर, यानी कि सॉरी मई के एंड पर 31.5 के ऊपर हमारी टोटल कमाई कितनी है, 31.5 के ऊपर अपन टोटल कमाई कितनी कर रहे हैं, 23.409 प्लस 34.425। टोटल फर्म की जो कमाई है that is equals to 57.834। और यहां पर पार्टनर्स कितने हमारे पास, कितने यूनिट्स हैं हमारे पास, आज हमारे पास 306 यूनिट्स हैं। तो हमारा पर यूनिट कितना निकल कर आ गया, डिवाइड बाय 306 करते हैं, पर यूनिट हमारे पास अर्निंग निकल कर आई 0.189। दो महीने के बाद पर यूनिट अर्निंग कितनी चल रही है, 0.189 चल रही है। अच्छा, अब क्या हो रहा है, अब कुछ लोग हमारी फर्म को छोड़ के जा रहे हैं। At the end of May हमारे को पता है कि 3 लाख लोग हमारी फर्म को छोड़ के जा रहे हैं आउट ऑफ 306 लैक्स। तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, यहां पर 3 लाख लोग जा रहे हैं। जब ये 3 लाख लोग जा रहे हैं तो ये क्या बोलेंगे पता है, देखो हम सब ने, यानी कि हम कौन है, ये जो 3 लाख है ये इन्हीं का पार्ट है ना, तो ये क्या बोलेंगे, हम सब 306 पीपल ने मिलकर पर यूनिट कितना कमाया था, 0.189। हम 3 लोग जा रहे हैं तो हम अपना पैसा लेके जा रहे हैं, एज इन हम पर हेड 0.189 लेके चले जाएंगे। क्यों? क्योंकि हम क्या कर रहे हैं, रिडीम हो रहे हैं, तो हम अपनी गुडविल लेके जाएंगे। तो ये लोग टोटल कितना पैसा लेके चले गए, 0.189 इंटू 3, ये लोग टोटल अपने साथ लेके चले जाएंगे 0.57567। देखो याद रखना, बहुत सिंपल बात है, जब पार्टनर जाएगा तो वो अपना हक का गुडविल लेके जाएगा।
बराबर। Every one of this 306 ने 0.189 कमाया था। ये तीन लोग जा रहे हैं, इन तीन लोगों का हिसाब करो तो क्या करना पड़ेगा, 0.189 इंटू तीन, टोटल प्रॉफिट में से कितना कम हो जाएगा, 0.567 कम हो जाएगा, बराबर। चलो जब ये हो रहा है तो अब एक काम करते हैं, अब हम निकालते हैं फाइनली कि हमारी थर्टी फर्स्ट मई को इनकम क्या बैठ रही है। फाइनली थर्टी फर्स्ट मई को हमारी इनकम क्या बैठ रही है, तो 57.834 माइनस 0.567, ये हमारी इनकम बैठी टोटल 57.267। हमारे पास आज यूनिट्स कितने हैं या पार्टनर्स कितने हैं, 303। और देखो आज भी अगर मैं पर यूनिट निकालूं तो सबका कितना निकल कर आना चाहिए, एनी गेसेस? सबका निकल कर आना चाहिए 0.189 ही। तो यहां पर मैं बता रहा हूं अगेन Dividend Equalisation का कंसेप्ट हिट करा कि when these three people are going, ऐसा नहीं है कि इनको एम्प्टी हैंडेड जाने दे रहे हैं, इनको भी इनका हक का divident दे दिया। और पहले एवरीवन जो 0.189 कमा रहा था, आज भी ऑर्गेनाइजेशन में इनके जाने के बाद everybody is earning 0.189 per unit. Okay, अब इसके बाद क्या हो रहा है, इसके बाद आ रहा है इनकम फॉर जून का महीना, बराबर। इसके बाद आ रहा है हमारे पास इनकम फॉर जून का महीना। तो अब हमारे पास नया महीना चालू हुआ वन सिक्स टू थर्टी एट सिक्स। यहाँ पर टोटल इनकम हमारे पास कितनी आई, इस महीने में हमने कमाया 45.450 लाख रुपीस। इसी के साथ मैं बोल सकता हूं कि भैया थर्टीएथ सिक्स को अगर कोई पूछे कि what is my cumulative earning as of today, तो मैं बोलूंगा 57.267 प्लस 45.450, टोटल जो अपनी कमाई है दैट इज 102.717। अब देखो इस महीने के अंदर कोई भी एडिशन डिलीशन हुआ है, कोई भी एडिशन डिलीशन नहीं हुआ है। तो आज हमारे पास कितने यूनिट्स हैं, 303 यूनिट है। और अगर किसी को पर यूनिट निकालना है तो डिवाइड बाय 303 करके हम बोल सकते हैं 0.339 is our per unit earning. ठीक है, ये निकालने को निकाल सकते हैं, काम आएगा कि नहीं I don't know. आगे क्या बोला है कि at the end of June, at the end of June 70% of its available income was distributed. What is the available income at the end of June? That figure is in front of our eyes. जून के एंड पर टोटल हमारे पास अवेलेबल इनकम कितनी है, 102.717। इसका 70% हमने क्या कर दिया है, बांट दिया है। अच्छा, पहली बात तो ये पॉइंट नंबर 1 का आंसर आ गया, income available for distribution. What is the income available for distribution? 102.717. This is the income that is available for distribution. ये है लाख रुपीस।
बराबर ये है लाख रुपीस के कंसेप्ट के अंदर। इसका 70% हमने डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, तो एक काम कर लेते हैं, ये अमाउंट भी निकाल लेते हैं, 102.717 इंटू 70%, ये निकल कर आएगा कि टोटल हमने जो डिस्ट्रीब्यूट कर दिया अवेलेबल इनकम के अंदर से, that is equals to 71.9019 lakh rupees. 71.9019 lakh rupees, this is the income that we have distributed. इतना पैसा हमने बांट दिया। ये हमने पहला पॉइंट का आंसर बहुत बढ़िया तरीके से निकाला। Dividend Equalisation का कंसेप्ट आई होप आपको बहुत मस्त तरीके से समझ में आया कि कैसे कमिंग पार्टनर्स को एग्जिस्टिंग पार्टनर्स का पर शेयर का जो हिस्सा होता है वो कंट्रीब्यूट करना पड़ता है, और कैसे गोइंग पार्टनर्स को एग्जिस्टिंग पार्टनर्स का जो भी हिस्सा है वो लेके जाने को मिलता है पर यूनिट के हिसाब से। क्लियर है? मजा आया ये वाला पार्ट करके। आगे बढ़ते हैं। आगे सेकंड ये पॉइंट में हमसे क्या पूछ रहा है भाई, what is the issue price at the end of April. ये भी मस्त क्वेश्चन है। उसने क्या बोला कि देखो ये जो 6 लाख लोग आए थे, ये जो 6 लाख लोग आप आए थे, इनको आपने क्या भाव से यूनिट बेचा। देखो इनको यूनिट क्या भाव से बेचना है इसकी लैंग्वेज क्वेश्चन में लिखी है। At the end of April it issued 6 lakhs unit at opening NAV plus 2% load plus adjusted for dividend. हमने ये तीनों फिगर निकाल लिए हैं, हमने ये साइलेंटली तीनों फिगर निकाल लिए हैं। मैं आपको बोलूं ये जो 6 लाख है इसके लिए हमें क्या करना है, ओपनिंग एनएवी लेना है, लोड लेना है और इनका Dividend Equalisation लेना है। अब ये तीनों फिगर देखते हैं। देखो हमारे पास तीनों फिगर में से ओपनिंग एनएवी है, ओपनिंग एनएवी तो क्वेश्चन के अंदर ही दे रखा था 18.75। इसमें सबसे पहले तो जैसा क्वेश्चन बोल रहा है कि लोड प्लस कर दो, क्या बोल रहा है, ओपनिंग एनएवी प्लस 2% लोड, तो हम क्या कर देंगे इसमें प्लस 2% कर लेते हैं। तो ये कितना निकल कर आता है, 18.75 प्लस 2% करेंगे तो ये निकल कर आता है 19.125। ठीक है, तो ये जो 6 लाख लोग हैं इनको हम जब बोल रहे हैं कि देखो तुमको एंटर होना है ना हमारे साथ, तो 19.125 तो देना ही है। किस लिए देना है, क्योंकि ओपनिंग एनएवी भी है और लोड भी लगता है 2 टके का। और तो और तुमको क्या देना है, एडजस्टेड फॉर Dividend Equalisation, कि जितनी कमाई हम लोगों ने करी है उस कमाई के हिसाब से तुम भी अपना गुडविल का हिस्सा भरो। और वो कौन सा हिस्सा था जो अपन लोग इनसे मंगा रहे थे, दिस वाज द पार्ट जो अपन लोग इनसे मंगा रहे थे। हर इन लोगों से अपन ने कितना मंगाया, 0.0765 पर यूनिट मंगाया ना, तब जाके टोटल में अपने को कितनी कमाई हो गई, 0.459 लाख रुपीस की और अर्निंग हो गई हमारे पास। तो हम क्या बोलेंगे, ठीक है भाई, इन हर लोगों से हमें एडिशनली पर यूनिट कितना मंगाना है, 0.0765 रुपीस और मंगाना है। तो इनको क्या भाव पर हम ऑफर करेंगे एक यूनिट, 19.125 प्लस 0.0765 which is nothing but equals to 19.2015 rupees.
पर यूनिट, बराबर। तो ये क्या है, 19.2015। तो जो सेकंड वाला है इसका आंसर है 19.2015 रुपीज पर यूनिट। इस, इस रुपए से हम इन 6 लाख लोगों को बोलेंगे कि this is what you have to contribute if you want to come in. याद रखना, this is what you have to contribute if you want to come in. मतलब कितना हो रहा है पता है आपको, 6 लाख यूनिट्स मल्टीप्लाइड बाय 19.2015, इतने रुपए mutual fund के पास आएंगे, इतना कैश वो लोग हमें देंगे। इस कैश में से कुछ लोड के लिए कट जाएगा, इस कैश में से कुछ हमारे प्रॉफिट में ऐड हो जाएगा और कुछ हमारे एनएवी को मेंटेन करने के लिए। आगे देखते हैं थर्ड क्या मांगा है इसने, what is the repurchase price at the end of the May. देखो एंड ऑफ मे पे रीपर्चेज प्राइस भी क्वेश्चन में अच्छे से लिखा गया था। क्या लिखा था, at the end of May, at the end of May 3 lakh units were repurchased at opening NAV less 2% load. ये चीज हमने यहाँ पर लिखी थी, ओपनिंग एनएवी लेस 2% लोड, और आगे लिखा है एडजस्टेड फॉर Dividend Equalisation, यानी Dividend Equalisation यहाँ भी एडजस्ट करना है, ठीक है कर देते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पर हमारे को कैलकुलेशन करना है opening NAV minus load. Opening NAV कितना है, ओपनिंग एनएवी क्वेश्चन में दे रखा है 18.75 माइनस 2% करेंगे यहाँ पर, क्योंकि लोड माइनस करना है। तो यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास 18.75 minus 2% which is equals to what, 18.375। अब इसमें क्या बोला है, Dividend Equalisation को एडजस्ट करो। देखो जब ये लोग पार्टनर जा रहे हैं, ये उसकी बात है, जब ये लोग जा रहे हैं तो एनएवी के हिसाब से और लोड एडजस्ट करने के हिसाब से हमको इसको कितने देने, 18.375 देने। पर ये जब पार्टनर जाएगा तो ये प्रॉफिट्स के शेयर में से अपना हिस्सा मांगेगा कि नहीं मांगेगा, मांगेगा ना। ये भी अपना गुडविल लेके जाएगा ना, जब जा रहा है तब ये अपना पूरा हिसाब करके जाएगा। तो इसको हमें 18.375 तो किस बात का देना है, एनएवी माइनस लोड का, प्लस इसको हमें अपना इसका गुडविल का या इसके प्रॉफिट का हिस्सा देना है। और इसके प्रॉफिट का हिस्सा क्या है ये भी हम कैलकुलेट कर चुके हैं, ये है इसके प्रॉफिट का हिस्सा। ये जब ये 3 लाख लोग गए थे तो हर आदमी कितना लेके गया था, 0.189 लेके गया था। तब हमारे प्रॉफिट में से कितना हट गया था, 0.57567 लैक्स हट गए थे। तो हम यहाँ पर करेंगे इनको 18.375 तो देना ही है, प्लस इन सब लोगों को 0.189 रुपीज और देना है। तो हम कर देंगे 18.375 प्लस 0.189, तो टोटल हमें इनको रिडेम्पशन के टाइम पर कितना देना है, 18.564 रुपीज पर यूनिट हम इनको देंगे। मतलब समझना कि ये सारे लोग कितना लेके जाएंगे पर यूनिट, 18.564 रुपीज लेके चले जाएंगे पर यूनिट। टोटल हमारा mutual fund में से कैश कितना कम होगा, 3 lakh units multiplied by 18.564, 3 lakh units multiplied by 18.564, इतने रुपए हमारे कैश बैलेंस में से ऑफ mutual fund में से कम हो जाएंगे। जब वो लोग आए थे 6 लाख लोग तब कैश बैलेंस बढ़ता, अब ये लोग चले जा रहे हैं तो कैश बैलेंस क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा।
ओके, तो हमने पॉइंट नंबर वन सॉल्व कर दिया, पॉइंट नंबर टू सॉल्व कर दिया, पॉइंट नंबर थ्री सॉल्व कर दिया। अब बारी है कि हम लोग क्या करेंगे भैया, पॉइंट नंबर फोर सॉल्व करेंगे। अब पॉइंट नंबर फोर भी बहुत इंटरेस्टिंग है। क्या बोला है, नेट एसेट वैल्यू ढूंढो थर्टियथ जून को। थर्टियथ जून कौन सा हुआ पहले तो वो देखो, ये सारी चीज खत्म हो जाने के बाद वाली डेट है। तो थर्टियथ जून को नेट एसेट वैल्यू कैसे फाइंड करनी है, बहुत ईजी है, ध्यान से सुनना। सबसे पहले तो हम लेंगे कि भैया हमारे को कहां से कहां तक ले आना है, तो we have to come from first April to thirtieth June. ये क्वार्टर के लिए अपने को पूरा काम करना है। तो सबसे पहले देखो क्या डिटेल्स हमारे पास अवेलेबल है। हमारे पास क्या थर्टियथ जून की मार्केट वैल्यू अवेलेबल है, तो मार्केट वैल्यू नहीं दी है, ऐसा बोला एप्रिसिएशन हो गया था इतने लाख से। तो सबसे पहले हमारे पास यहां पर जितना भी था उसमें एप्रिसिएशन प्लस करेंगे तो यहां आने की कोशिश हो रही होगी। तो सबसे पहले फाइंड करो कि फर्स्ट अप्रैल को हमारे पास था कितना। जो क्वेश्चन में हमारे पास लिख रखा है कि हमारे पास 300 यूनिट्स थे and each unit was valued at 18.75 का एनएवी। तो अगर मैं बोलूं हमारे पास फर्स्ट अप्रैल को था कितना नेटवर्थ, 300 इंटू 18.75, हमारे पास फर्स्ट अप्रैल को जो नेटवर्थ था that was equals to 5625 lakhs, बराबर। हुआ ये होगा कि 5625 लैक्स डिवाइडेड बाय 300 यूनिट्स आए होंगे, तब जाके 18.75 एनएवी निकला होगा। बट वी हैड 5625 लैक्स हमारे पास फर्स्ट अप्रैल को था, ठीक है। अब क्या हुआ है, डेट वाइज जाएंगे, बराबर। अब क्या हुआ है, अपन डेट वाइज जाते रहते हैं। तो डेट वाइज जाने के अंदर सबसे पहली डेट आती है हमारे पास थर्टियथ अप्रैल को। थर्टियथ अप्रैल को क्या हुआ है, कुछ लोग हमारे यहाँ आए हैं, एडमिशन हुआ है कुछ लोगों का। जो लोग हमारे यहाँ पास आए थे वो कितने रुपए लेकर आएंगे, पर पर्सन हमने उनको इतने पे बेचा था 19.2015। कितने लोग आए थे, 6 लाख। तो हम करेंगे 6 मल्टीप्लाइड बाय 19.2015, तो ये निकल कर आएगा हमारे पास 115.209। इतने लाख रुपीस हमारे पास और आए। और तो और क्या हो रहा है, थर्टियथ अप्रैल को हमारी अर्निंग्स भी हो रही है। कितने से अर्निंग्स हो रही है हमारे से, इतने की अर्निंग्स हो रही है, तो that will also be added 22.950 lakh, इतनी हमारी अर्निंग्स भी हो गई, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे हमारे पास कौन सी डेट आएगी, हमारे पास डेट आएगी थर्टी फर्स्ट मई। तो थर्टी फर्स्ट मई पर पहुंचते हैं। थर्टी फर्स्ट मई को क्या हो रहा है, कुछ लोग हमारे को छोड़कर जा रहे हैं, बराबर। थर्टी फर्स्ट मई को क्या हो रहा है, कुछ लोग हमारे को छोड़ के जा रहे हैं, तो यहाँ पर रिटायरमेंट वाली बात चल रही है हमारे पास। अच्छा, रिटायरमेंट पे कितने पैसे हमको बांटने पड़ेंगे, हर पर्सन को हमें 18.564 देना है, और ऐसे कितने लोग हैं हमारे पास, 3 लाख, तो 3 इंटू 18.564, ये कितना हो जाएगा हमारे पास, टोटल हमारे को पे कर देना है 55.692 लैक्स।
इतना हमारे को पे कर देना है। अच्छा, और हमारे पास क्या डेटा है, थर्टी वन फाइव को हमारी अर्निंग भी है। अर्निंग कितनी दे रखी है हमारे को, ये दे रखी है कि वी हैव thirty four point four two five की अर्निंग्स है हमारे पास लैक्स की, बराबर। ये लैक्स वाला सिंबल हटा देता हूँ क्योंकि सब लैक्स में ही चल रहा है। तो ये आ गया हमारे पास थर्टी वन फाइव की बात। अच्छा, इसके बाद अपने आते हैं थर्टीएथ जून की बात। थर्टीएथ जून को कोई आ नहीं रहा, कोई जा नहीं रहा। हाँ, इनकम की बात अपने को जरूर दिख रही है। इनकम की बात अपने को कितनी दिख रही है, इतनी दिख रही है, तो अपन इनकम ऐड कर लेते हैं forty five point four five zero, ये आया हमारी अर्निंग्स की बात। थर्टीएथ जून को अपने को एक और चीज दिख रहा है, यहाँ दिख रहा है एप्रिसिएशन इन पोर्टफोलियो, कितने से है, four twenty five point four seven से हमारा एप्रिसिएशन निकल कर आया, तो एप्रिसिएशन भी ले लिया हमने। अच्छा, थर्टीएथ जून को एक और बात है, सेवेंटी परसेंट हमने बांट भी तो दिया था, तो वो हमारा डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो हमारी नेटवर्थ से कम हो गया होगा। हमने कितना डिस्ट्रीब्यूशन कर दिया, तो ये अमाउंट हमने निकाला था ना यहाँ पर सबसे पहले, बराबर। जब ये डिस्ट्रीब्यूशन निकाल रहे थे तो one zero two point seven one seven available था, इसका सेवेंटी परसेंट बांटा था तो seventy one point nine zero one nine हमने बांट दिया था, तो seventy one point nine zero one nine, seventy one point nine zero one nine इतना हमने बांट दिया। विद दिस गाइस हमारा थर्टीएथ जून का नेटवर्थ निकलने को रेडी है। ये निकाल लेते हैं हम। ये है हमारे पास five six two five plus one one five point two zero nine plus twenty two point nine five zero minus fifty five point six nine two plus thirty four point four two five plus forty five point four five zero plus four twenty five point four seven minus seventy one point nine zero one nine. ये हमारे पास निकल कर आता है six one four zero point nine one zero one, बराबर six one four zero point nine one zero one ये अपना निकल कर आया। अच्छा, हमारे को यहाँ पर क्या चाहिए, एनएवी चाहिए भैया, net asset value per unit चाहिए अपने को थर्टीएथ जून को, तो ठीक है, टोटल नेट एसेट वैल्यू आ गई हमारे पास, डिवाइडेड बाय यूनिट्स। यूनिट्स कितने हमारे पास, देखो हमने चालू करा था तीन सौ यूनिट से, एंड एंड में हमारे पास कितने आ गए थे, तीन सौ तीन यूनिट हो गए थे। तो इसको डिवाइड बाय तीन सौ तीन कर देते हैं, तो डिवाइडेड बाय थ्री हंड्रेड थ्री करेंगे तो यहाँ पर हमारे पास निकल कर आता है ट्वेंटी पॉइंट टू सिक्स सेवन, जिसको आप राउंड ऑफ करके लिख सकते हो ट्वेंटी पॉइंट टू सेवन। ये क्या बैठा अपना एन ए वी पर यूनिट अपना बैठता है twenty point two seven. Alright guys, तो आई होप आप लोगों को ये वाला जो सम है ये करने में मजा आई। किस तरीके से कोई भी Dividend Equalisation के सम में ये चार पार्ट होते हैं और ये चारों पार्ट अपने को निकालना रहता है। ये एक बहुत ही बढ़िया सम है गाइस, मैं अगर सच्ची बताऊं तो बहुत मज़ेदार सम है, खास करके ये वाला पार्ट जिसके अंदर अपने को अकाउंट्स का पूरा दिमाग, मेरे दिमाग में तो यहाँ पर अकाउंट्स ही चल रहा होता है और गुडविल ही चल रहा होता है, इसलिए आप बार बार सुनोगे पार्टनर एडमिशन, पार्टनर रिटायरमेंट, मैं यही सोच के इस पर्टिकुलर सम को करता हूँ। और ये जो लास्ट वाला पार्ट है ना गाइज, ये भी क्लास है और ये वाला पार्ट भी मजेदार है कि आपको निकालना पड़ता है कि ठीक है भाई गुडविल का हिस्सा अलग है, पर याद रखना पार्टनर के एडमिशन के टाइम पर उसको कैपिटल भी देना है, गुडविल भी देना है, तो टोटल अमाउंट उसको कितना पे करना है, ये वो है कि टोटल अमाउंट उसको कितना पे करना है या फर्म उसको कितना पे कर रही है at the time of retirement. Perfect, with this हमने Dividend Equalisation समझ लिया है गाइस। अब देखो कुछ सम है, ये सम है मई 22 का आरटीपी का क्वेश्चन, ये आपको सेल्फ करना है। आप लोग एक बार स्क्रीन पॉज करके इसको कर सकते हैं। सोल्यूशन की बात रही तो इसका सोल्यूशन हमारे प्रैक्टिस वाले पार्ट के अंदर इंक्लूडेड है, हमारे क्वेश्चन बैंक के अंदर इंक्लूडेड है, आप वहां से भी देख सकते हैं या फिर आप आरटीपी डाउनलोड भी कर सकते हैं। Next question that is मई 23 की मॉक टेस्ट पेपर 1 का क्वेश्चन 4 बी है। अगेन ये Dividend Equalisation के ऊपर है और देखो कोई भी सम ऑफ Dividend Equalisation हो वही 4 पॉइंट आपसे पूछेंगे, 3 महीने की इनकम आपको दे रहे होंगे और इस हिसाब से आपको ये निकालना रहेगा। So with this guys we have finished dividend equalization as well. I'll see you guys in the next video with another category of sums.